तरण मंत्री फेंके नाइडू ने कहा है कि उतर प्रदेश में हो रहे चुनावों में भाशा की मर्यादा बनाये रखने चाहिए उन्होंने ये भी कहा कि समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस का गटबंदन एक मजबूरी का गटबंदन है और हर हाल में राज्य में भाजपा की ही सरकार बनेगी कुछ लोग मानाव बाशा प्रयोग नहीं कर रहे मैं उनके विवेचर में चोड़ना जाता हूँ कारण के वो लोग हार रहे निश्चित रूप में भारती जनतापड़ी जीत रहे सपा कांग्रेस कांबिनेशन बूरी तरफ हाने वारे है इसलिए उसलिए सब लोग मैदान में उत्रे अभी रहु जी को भी आया और रहु जी अग्रेश जी और रहु जी कितना भी जी आये तो वहां उनका स्थिति सुदान्य का कोई संभावन नहीं है